P s parihar चैनल में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छपी होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन कौन सी सूचनाएं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक करते हैं, शेयर करते हैं और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना है उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी CTET की तैयारी कर रहे हैं, वे सभी अभ्यर्थी चक्षु प्रकाशन की इस बेस्ट बुक को ले सकते हैं। ये Sanskrit भाषा की पुस्तक है पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड के लिए। इसमें अट्ठाईस से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न दिए हुए हैं और उनकी पूरी विस्तृत व्याख्या भी दी गई है। थ्री इन वन है। इसमें CTET दो हज़ार ग्यारह से लेकर के अब तक के जो महत्वपूर्ण प्रश्न है Sanskrit के वो दिए हुए हैं। साथ में इसमें थ्योरी भी दी हुई है, CTET पाठ्यक्रम का जो भी सिलेबस है और इंपॉर्टेंट फैक्ट और टेबल वगैरह भी अलग से दी गई। कुल मिलाकर के CTET Sanskrit का जो भी सिलेबस है सारा का सारा सिलेबस इस पुस्तक में कवर किया गया है। सभी कापी किताबों की दुकानों में चक्षु प्रकाशन की ये बेस्ट बुक आपको मिल जाएगी और अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हो तो उसकी लिंक मैंने DISCRIPTION बॉक्स में दे दिया है, वहां पर जाकर के आप लोग ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। अन्य सब्जेक्ट की भी CTET की पुस्तकें आती हैं चक्षु प्रकाशन की, जैसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं स्टडी गाइड है और Hindi की पुस्तक आती है, गणित की आती है, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र की आती है और इन सभी पुस्तकों की लिंक भी मैंने DISCRIPTION बॉक्स में उपलब्ध करा दी है। चलिए पहले बात कर लेते हैं प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए जो धरना प्रदर्शन चल रहा है उसकी, और उसके बाद में बात करेंगे यूपी ट्रिपल एस सी की। अठारह तारीख को लखनऊ के इको गार्डन में विद्यार्थियों ने प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए धरना प्रदर्शन किया था और मुख्यमंत्री के आवास का घेराव करने की भी कोशिश की थी। उसके बाद में अधिकारियों ने आश्वासन दिया, लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये नहीं है कि धरना प्रदर्शन समाप्त हो गया है। लखनऊ के इको गार्डन में आज भी धरना प्रदर्शन चल रहा है। आज साठ दिन हो चुके हैं। ये कल की पोस्ट है जिसमें लिखा हुआ है कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती अनवरत धरने का उनसठवां दिन इको गार्डन। विद्यार्थियों का कहना है कि जब तक शिक्षक भर्ती आती नहीं है तब तक ये धरना प्रदर्शन लखनऊ में लगातार चलता रहेगा। यहाँ पर देखिए लिखा, बेसिक में पिछले चार साल से प्राथमिक शिक्षक भर्ती नहीं है। ये बात सही है। सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में स्वीकार किया है कि इक्यावन हजार एक सौ बारह पद रिक्त हैं। जो हलफनामा दिया था उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में कटाफ वाला जो मामला था शिक्षा मित्रों का, शिक्षा मंत्री ने सदन में स्वीकार किया कि ग्रामीण क्षेत्र में इक्यावन हजार एक सौ बारह और नगर क्षेत्र में बारह हजार एक सौ उनचास पद रिक्त हैं। तो बहुत सारी बातें हैं जो सरकार की तरफ से समय समय पर कही गई हैं। जैसे मुख्यमंत्री जी ने एक कमेटी बनाई थी, आज तक उसका पता नहीं चला मुकुल सिंघल वाली कि उस कमेटी ने क्या कहा क्या नहीं। पीआईबी की रिपोर्ट है, केंद्र सरकार की रिपोर्ट है, बहुत सारी चीजें जिसके जिसका हवाला ये विद्यार्थी देते रहते। लेकिन इन विद्यार्थियों ने अपील किया है कि ये जो प्रदर्शन लगातार साठ दिनों से चल रहा है, यहाँ पर सभी विद्यार्थी आए और समय तभी कुछ हो पाएगा। अगली जो सूचना है वो यूपी ट्रिपल एस सी की है। चौदह सौ अड़सठ ग्राम पंचायत अधिकारी पर घमासान मचा हुआ है। इसके बारे में मैंने सबसे पहले वीडियो बनाया था और कल देर रात को भी एक वीडियो बनाया। अनुप्रिया पटेल ने ग्राम पंचायत अधिकारी भर्ती के आरक्षण पर उठाए सवाल जो और लिखा कि सीएम को पत्र लिखकर के ओबीसी आरक्षित पदों की संशोधित सूची जारी करने की मांग की है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की ओर से जारी ग्राम पंचायत अधिकारी के चौदह सौ अड़सठ पदों पर भर्ती के विज्ञापन को लेकर के विवाद छिड़ गया है। अपना दल की राष्ट्रीय अध्यक्ष व केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल ने इसमें ओबीसी आरक्षण को लेकर के सवाल उठाया है। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव भी इस भर्ती में ओबीसी आरक्षण पर सवाल उठा चुके हैं। अनुप्रिया पटेल ने मुख्यमंत्री योगी को पत्र लिखकर के मांग की है ग्राम पंचायत अधिकारी मुख्य परीक्षा के लिए संबंधित विभाग की ओर से भेजे गए अधियाचन की जांच करा करके ओबीसी के लिए आरक्षित पदों की फिर से संशोधित सूची जारी कराई जाए। गौरतलब है कि आयोग की ओर से जारी विज्ञापन में ग्राम पंचायत अधिकारी के चौदह पदों में से ओबीसी को मात्र एक सौ उनतालीस पद दिए गए हैं। अनुप्रिया पटेल ने यहाँ पर यह भी याद दिलाया है, लिखा हुआ है कि सामान्य स्थिति में यह संभव ही नहीं है। यह भी जानकारी मिली है कि जब काडर में खाली पदों की समीक्षा की जाती है तो जिनका चयन अनारक्षित पदों पर मेरिट के आधार पर होता है, उनकी गणना ओबीसी के पदों पर करने से ज़्यादा विसंगति पैदा हो रही है। कुछ समय पहले चकबंदी लेखपाल के विज्ञापन में ओबीसी वर्ग के लिए कोई पद न होना चर्चा का विषय बना रहा था। स्पष्ट निर्देश के बाद भी अधिकारियों की लापरवाही के कारण एनडीए सरकार पर विरोधी लोग प्रश्न चिन्ह लगाने का अवसर पा जाते हैं। और वहीं पर पंचायती राज के जो निदेशक हैं उनका भी बयान है कि इस तरह के विज्ञापन में पहले विभाग आरक्षण की गणना कराता है, बाद में आयोग मिलान करता है और यदि कोई गलती होती है तो आयोग इस पर आपत्ति दर्ज कराता है। इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यदि कोई सवाल खड़ा किया जा रहा है तो इसे क्रॉस चेक करा लेंगे। नीचे यहाँ पर प्रवीण कुमार जो यूपी ट्रिपल एस के चेयरमैन है उनका भी बयान है। देखिए लिखा है कि कार्मिक अनुभाग के शासनादेश के अनुसार आयोग को भेजे जाने वाले विज्ञापन में रिक्तियों की गणना व आरक्षण की पूरी जिम्मेदारी संबंधित विभाग की है। तो इसकी जिम्मेदारी है, उसकी जिम्मेदारी है। पहले ये बताइए ये हुआ क्या है, किस तरीके से इस तरीके पर दिए गए हैं। मेरी जानकारी में कोई कमी नहीं है, ये कोई तर्क नहीं हुआ। और यूपी उत्तराखंड के काडर विभाजन के कारण कुछ कंफ्यूजन हुआ है। प्रवीण कुमार अध्यक्ष उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग। अगली सूचना 2000 के नोट को लेकर के है। लिखा 2000 का नोट लेने से नहीं कर सकते इनकार, कौन लेगा? बैंक वाले तो इतना फॉर्म भरवा रहे हैं। व्यवहारिक बात यह है कि कोई भी दुकानदार 2000 का नोट नहीं ले रहा है। और कहाँ ग्रामीण क्षेत्र के लोग और कहाँ पर सामान्य लोग करेंगे लोकपाल से शिकायत। बताया जा रहा है कि कुछ जगह चल रहा है, जैसे कि ट्रेन वगैरह में जो रिजर्वेशन वगैरह है वहाँ पर ये नोट लिए जा रहे हैं और जो पेट्रोल पंप वाले ज़्यादातर वो भी ले रहे हैं। अगली सूचना है, कई जिलों से निकली हैं शिक्षक भर्तियां। बात हो रही है कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालयों। कल के समाचार पत्र में जानकारी दी गई थी कि कौशाम्बी से भर्ती आई हुई है, जिसमें शिक्षकों के की जो भर्ती है उसमें विषय है Hindi, गणित, विज्ञान, अंग्रेजी विषय और कंप्यूटर। पत्रों के माध्यम से जानकारी दी गई है कि गोंडा से भी भर्ती आई है, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। पूर्णकालिक शिक्षिका, अंशकालिक शिक्षिका, और यहाँ पर टोटल पदों की संख्या लिखी हुई है। अच्छा, यहाँ पर केवल महिलाएं आवेदन कर सकती हैं। तो जो भर्ती गोंडा से आई है उसमें टोटल जो पद हैं वो चौहत्तर हैं। तो आप लोग अपनी योग्यता वगैरह देख करके यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। और हाँ, अधिक जानकारी आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएगी, Gonda dot N I C dot in. शिक्षक भर्ती घोटाला पश्चिम बंगाल, ईडी के ताबड़तोड़ छापे, ममता के भतीजे अभिषेक से साढ़े नौ घंटे पूछताछ। पश्चिम बंगाल में शिक्षक भर्ती घोटाला मामले में तृणमूल कांग्रेस के नेताओं पर केंद्रीय जांच एजेंसियों का शिकंजा कसना शुरू हो गया है। इस मामले में प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने शनिवार सुबह ताबड़तोड़ छापे मारे। दूसरी ओर राज्य की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के भतीजे और तृणमूल कांग्रेस के महासचिव अभिषेक बनर्जी से कोलकाता स्थित सीबीआई ऑफिस में साढ़े नौ घंटे पूछताछ हुई। उनतीस हजार तीन सौ चौंतीस शिक्षक भर्ती पर अंतिम फैसला अगस्त में आ सकता है। बेसिक शिक्षा परिषद के उच्च प्राथमिक स्कूलों में गणित विज्ञान की उनतीस हज़ार तीन सौ चौंतीस सहायक अध्यापक भर्ती की लड़ाई लड़ रहे बेरोजगारों को नियुक्ति की आस लगी जगी है और 13 जुलाई 2013 को शुरू भर्ती में खाली बचे 6000 से अधिक पदों पर नियुक्ति पर सुप्रीम कोर्ट का अंतिम फैसला अगस्त में आ जाए। तो वहीं पर मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल भोपाल से भर्ती का विज्ञापन जारी हो गया है। आवेदन भी इस समय चल रहे हैं। लगभग साढ़े आठ हजार पदों पर शिक्षक भर्ती का विज्ञापन है। यहाँ पर लिखा कि 18 मई से आवेदन शुरू है और इसकी जो लास्ट डेट है वो 1 जून रखी गई। परीक्षा शुल्क रखा गया पाँच सौ रुपये और यहाँ पर इसकी जो परीक्षा होने जा रही है सुपर टीईटी की, उसके बारे में भी तारीख तय कर दी गई है। दो दो अगस्त को ये परीक्षा होनी है, कब होनी है, टाइमिंग वगैरह यहाँ पर दी गई। मध्य प्रदेश हाई स्कूल शिक्षक भर्ती में जो पदों का विवरण है, किस भाषा के कितने पद हैं, इसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। योग्यता भी बता, बता दूंगा अभी। Hindi के पाँच सौ नौ पद हैं, अंग्रेजी के सत्रह सौ तिरसठ हैं, Sanskrit के पाँच सौ आठ हैं, उर्दू के बयालीस है, गणित के तेरह सौ बासठ है, जीव विज्ञान के सात सौ पचपन है, भौतिक विज्ञान के सात सौ सत्तर है, रसायन विज्ञान के सात सौ इक्यासी हैं, इतिहास के तीन सौ चार पदों पर भर्ती हो रही है, राजनीति विज्ञान के दो सौ चौरासी पद हैं, भूगोल के एक सौ उनचास, अर्थशास्त्र के दो सौ सत्तासी पदों पर भर्ती हो रही है, समाजशास्त्र के अट्ठासी पदों पर भर्ती हो रही है, व्यापार कॉमर्स के पाँच सौ चौदह पदों पर भर्ती हो रही है, कृषि के पाँच सौ उनहत्तर पदों पर भर्ती हो रही है, गृह विज्ञान के अट्ठाईस पदों पर भर्ती हो रही है और कुल पद हैं आठ हजार सात सौ बीस। आइए देख लीजिए योग्यता, शैक्षणिक योग्यता ग्रेजुएट होना चाहिए और एमपी हाई स्कूल का एक टीईटी परीक्षा होती है वो पास होना चाहिए। बताने का उद्देश्य मात्र इतना है कि लगभग प्रत्येक प्रदेश से शिक्षक भर्ती के जो विज्ञापन है वो जारी हो रहा है। झारखंड ने तो पहले ही कह दिया है और बिहार से निकल ही रही है, प्रक्रिया में है। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने भी अभी कुछ दिन पहले ट्वीट करके जानकारी दी थी बारह हजार पदों के भर्ती के बारे में और मध्य प्रदेश से भी भर्ती के विज्ञापन जारी हो। लेकिन यूपी के बारे में मुख्यमंत्री और सरकार की तरफ से शिक्षक भर्ती के लिए कोई भी बयान ऑफिशियल नहीं दिया जा रहा है। यहाँ पर अगली जो सूचना है, परिषदीय स्कूलों के शिक्षकों की वरिष्ठता सूची जारी हो गई है। लिखा है कि कई जिलों में विरोध, लेकिन 11 साल बाद शिक्षकों की पदोन्नति होगी। उम्मीद है कि इसी गर्मियों शिक्षकों का प्रमोशन हो जाएगा। और आप लोगों को पता होगा कि जो भी उत्तर प्रदेश में एडेड जूनियर भर्ती होती है वो लिखित परीक्षा के आधार पर होती है और जो परिषदीय जूनियर विद्यालय होते हैं, उच्च प्राथमिक विद्यालय होते हैं छः से आठ तक के, वो अब केवल और केवल प्रमोशन के द्वारा भरे जाते हैं। तो जब इन शिक्षकों का प्रमोशन हो जाएगा तो भी परिषदीय विद्यालयों में शिक्षकों के पद निश्चित तौर पर रिक्त होंगे। बस देखने वाली बात ये रहेगी कि, कि ये जो पद रिक्त होंगे इस पर सरकार भर्ती कब करती है। ये हो गया आज का वीडियो। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।